लोकसभा चुनाव 2024 में पहले चरण का मतदान शुरू हो चुका है। सात चरणों में मतदान के बाद चार जून को नतीजे आएँगे। सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी लगातार तीसरी बार सरकार बनाने की कोशिश में है। हालाँकि चुनाव के नतीजे और हार जीत की वजह तो मतदान के बाद ही पता चलेगा। कई बार क्या होता है कि पार्टियों को घर के भेदी ही भारी नुकसान पहुंचाते हैं। अब बात है उन्नीस की, जब कांग्रेस के साथ ऐसा ही कुछ हुआ। दिल्ली में सत्ताधारी पार्टी सात में से छह सीट तो हार गई थी। कांग्रेस की हार का कारण थे दिल्ली के पहले मुख्यमंत्री चौधरी ब्रह्म प्रकाश यादव। वो खुद तो लोकसभा चुनाव जीत गए थे, लेकिन अन्य छह सीटों पर अपनी ही पार्टी को हराने के लिए पूरा ज़ोर लगाया था और कांग्रेस दिल्ली की अन्य किसी सीट पर जीत नहीं हासिल कर पाई। इस चुनाव में पहली बार जनसंघ ने दिल्ली में छह सीटें जीती थीं। एकमात्र सीट चौधरी ब्रह्म प्रकाश जीते थे, लेकिन इसमें भी जीत का अंतर कम था। इसी चुनाव में मौजूदा सांसदों के हारने का सिलसिला शुरू हुआ था। कांग्रेस के तीन सांसद हार गए थे। लगातार तीन चुनाव जीतने वाले नवल प्रभाकर को भी चौथे चुनाव में हार झेलनी पड़ी थी। नई दिल्ली से मीरचंद खन्ना, चांदनी चौक से श्यामनाथ को भी हार झेलनी पड़ी थी। सिर्फ़ चौधरी ब्रह्म प्रकाश ही चुनाव जीत पाए थे। वो दूसरी बार सांसद बने थे। उन्हें बाहरी दिल्ली लोकसभा सीट से जीत मिली थी, जबकि पहले चुनाव में वो सदर से सांसद बने थे। उन्नीस में दिल्ली की सात लोकसभा सीटों में छियालीस नेताओं ने चुनाव लड़ा था। इनमें से पंद्रह उम्मीदवार ही अपनी जमानत राशि बचा पाए थे। सातों सीटों पर चुनाव जीतने वाले उम्मीदवारों के साथ दूसरे नंबर पर रहने वाले उम्मीदवार और चांदनी चौक में तीसरे नंबर पर रहे उम्मीदवार की जमानत बच पाई थी। इसके अलावा अन्य इकतीस उम्मीदवारों की जमानत जब्त हो गई थी। सी के नायर पहले और दूसरे चुनाव में बाहरी दिल्ली से सांसद बने थे। वो चौथे चुनाव में भी लड़ना चाहते थे, लेकिन उनको टिकट नहीं मिला। ऐसे में वो बगावत पर उतर आए और निर्दलीय चुनाव लड़ा। हालाँकि जनता ने उनका साथ नहीं दिया और वो तीसरे नंबर पर रहे, उनकी भी जमानत जब्त हो गई। पहले लोकसभा चुनाव में दिल्ली में तीन सीट थी, जबकि दूसरे चुनाव में एक सीट बढ़ा दी गई। इसी तरह तीसरे चुनाव से पहले भी एक सीट बढ़ाई गई और इस चुनाव के दौरान दिल्ली में एक बार फिर से सीटों की संख्या में इजाफा किया गया और कुल सीटों की संख्या सात पहुँच गई। पूर्वी दिल्ली और दक्षिण दिल्ली नाम से दो नई सीटें बनाई गईं। दोनों पर जनसंघ के उम्मीदवार जीते थे। उन्नीस सौ बानवे में दिल्ली के पहले मुख्यमंत्री बने चौधरी ब्रह्म प्रकाश इस चुनाव तक कांग्रेस के कद्दावार नेता बन चुके थे और दिल्ली की सभी सात सीटों पर अपनी पसंद के नेताओं को टिकट दिलाना चाहते थे। इंदिरा गांधी ने उनको तो टिकट दे दिया, मगर अन्य सीटों पर अपनी मर्ज़ी से टिकट दिए थे। इस कारण चौधरी ब्रह्म प्रकाश नाराज़ हो गए और वो अन्य सीटों पर कांग्रेस के उम्मीदवारों को हराने में लग गए। वो अपने मकसद में सफल भी रहे और इस चुनाव के बाद उन्होंने कांग्रेस से नाता भी तोड़ दिया। इस चुनाव में कांग्रेस पूरे देश में जीती थी, लेकिन दिल्ली में उसे हार का सामना करना पड़ा था।